श्कार दोस्तों विल्चेर इंडिया के यूटुब चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताऊंगा कर्मा आर्टी 60 रोलेटर वाकर के बारे में तो देख सकते हैं दोस्तों ये कर्मा आर्टी 60 रोलेटर वाकर है जो फुली ऐलिमिनियम माटेरियल में बना है प्लस इसमें बैठने के लिए seat दी गई है प्लस इसमें storage के लिए अगर market अगरा जाते हैं आप तो इसमें storage के लिए एक basket भी दी जाती है आपको storage box भी दिया जाता है प्लस ये four wheel walker है आप देख सकते हैं इसके wheel इस type में है तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा आज कि इसको कैसे fold किया जाता है प्लस इसमें height adjust कैसे की जाती है इसके handle को कैसे adjust किया जाता है तो देख सकते हैं आप मैं इसको fold करूँगा तो आपको ऐसे seat उपर लेना है ऐसे इस basket को निकालना है आपको प्लस आपको ये बीच में जो road दी गई है इसको उपर ती तरह push करना है तो ये easily fold हो जाता है देख सकते हैं आप इस type से fold हो जाता है तो दोस्तों देख सकते हैं आप easily carry भी कर सकते हैं ये बिलकुल light weight है अब मैंने इसको वापिस रख दिया इस type से इस basket को आप आगे भी लगा सकते हैं इस type से आप इसको रख सकते हैं अब मैं आपको बताऊँगा आप कैसे इसकी height adjust कर सकते हैं इसमें height adjust के लिए आपको ये bold खुनना रहेगा इसमें ये six point दिये गए हैं आपको ये last point पे मैं इसको set कर रहा हूँ आप देख सकते हैं ये मैंने last point पे इसको set कर दिया आप इधर का भी देख सकते हैं मैं last point पे उसको भी set कर सकता हूँ इसे आप अपनी height के अनुसार इसको adjust कर सकते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं आप मैं इसको adjust कर रहा हूँ प्लस इसमें हातों में आपको breaking system भी दिया जाता है इस type से आप break को use कर सकते हैं ये break lock भी हो जाते हैं इनको नीचे push करते हैं आप तो automatic lock हो जाते हैं तो देखिए आप मैं आपको ये walker चला के बताऊंगा इस type से आप इसको चला सकते हैं अगर आपको रोकना है तो इन break का use करना पड़ेगा आपको और अगर आपको लगता है कि आप कहीं ठक गए हैं या आपको थोड़ा rest लेना है तो आप इस पर बेट भी सकते हैं इस type से आप इसके उपर बेट सकते हैं तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा वाकर है करमा का और आप इसे online www.wiltureindia.com से purchase कर सकते हैं तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो like, comment, share जरूर करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले और बेल आइकन पे क्लिक जरूर करें